ही गाइज वेलकम बैक और आज हम देखने वाले हैं एक्सराइज 2.2 का कोश्चन नमबर 7 यह एक्सराइज का लास्ट कोश्चन है तो चलिए अब इसको हम मिलके सॉल्स करते हैं तो जो फर्स है कॉलम एका फर्स क्या है 425 इंटो 136 is equal to 425 इंटो 6 तस 30 प्लस 100 तो इसमें क्या कर रहा है 136 को distribute कर दिया है distribute कर दिया है मतलब यह कौनसी property है distributed property और इसमें कहा लिखा है distributed property यह लिखा है distributed property of multiplication over addition so यह हमारा first वाला है okay मैं यहाँ पर numbering डाल भी हूँ यह वाला हमारा हो गया now our second one is 2 इंटो 49 इंटो 50 is equal to 2 इंटो 50 इंटो 49 numbers तो वही है बस उसका sequence change कर दिया तो क्या उसका answer भी change होगा नहीं ना तो मतलब यह हमारी quantity property है इसमें multiplication बढ़ाता है commutative under multiplication addition तो किसमें दिखी नहीं रहा है आप यह addition दिख रहा है क्या आपको नहीं दिख रहा ना तो हमारा तो यह क्या होगा multiplication का तो यह हमारा second वाला है ठीक है यह है फिर यह वाला भी चला गया 80 plus 205 plus 20 is equal to 80 plus 20 plus 205 तो इसमें क्या करना है इसमें बस वही है जो second वाले है बस इसमें multiplication है बस इसमें multiplication है बस इसका sequence change किया है पर number change नहीं हुए है तो इसको हम क्या कहेंगे हम MUTATIVE UNDER ADDITION ओके हो कि अंदर सेंट अगों सब्सक्राइब करने के बादे घंटी आएगी उसको पर बजा देना अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना Merry Christmas and Happy New Year to all of you एस exercise को में क्या समझनी आया comment करके बताना I will surely reply to your comment ते अब मिलती हूँ मैं आपसे मेरे अगले वीडियो में तब तके लिए take care and bye